अस्वालेकुम देट्टूएंट्स क्या हाने सब ठीक है आज माना नेक्स्ट लेक्ट्र है अकॉंटिक वेशन के टॉपिक उपर बंस अगें आज की लेक्ट्र में क्वेशन में क्वेशन में 3 और क्वेशन में 4 दोनों को कवर आप करेंगे और अब क्वेशन में 5 होगा वो आपके दिए से अट्री होगा उसको आप लोगे रहे हो सब्सक्राइब करना है गहर में बैठके और इसमें आइशू हुआ ट्रांजक्शन के अंदर तो आपको दी मैसेश करेंगे इसके बारे में डिसक्स करेंगे सब्सक्राइब करें था मिसीर के बारे मतकृ करता रहा है यह आपका ड्र अल्पर के आपका तो अंदर के जन LIKE के अप्रिट लिखेंगे तो वन सब्सक्राइब कर्वर में आ रहा है तो एक एसेट के हैड़ोपर हो जाएगा कैश के नाम से और इसके नीचे आप इसकी इमांट लिखेंगे ट्राजक्शन मरें तू रहे इसके बाद जो सेक्ट एसका है जो आप जो जानते हैं हम कैपिटल में नोट करते हैं तो इसे कैपिटल में नोट कर लेगे हैं बिजनस स्टार्ट करने के बाद जो इसकी साइंट्री है कि परचेज फर नीचर पीस 10,000 सिंपल ट्राजक्शन है हम अलड़ी ये दो स्वालों में स्वाल कर चुक्क हैं जब कैस्ट श्रीता है तो वह इससे पहले अगर आप द हैं किसी गी ऐसे चाना विएगा तो आपने एसे का अब करना है और साथ को चैस किया गया है एक चार्ट अब करेंगे पहले और यूड गया है और remember that मने आपको पहले बिताया था कि second line आपने उसकर नहीं है अपनी books की transaction B है तो furniture के head के निचे उसकी amount हम mention कर देंगे 10,000 10,000 का furniture card one में purchase किया है और चुंकि ये cash basis प्रचेस किया गया है तो आप फिर इसमें से less कर देंगे 10,000 cash में से simple सा fact था एक asset cover में आ रहा है furniture के नाम से और एक asset cover वर से जा रहा है cash के नाम से इसके बाद आप क्या करेंगे balance करेंगे आपकी जो right hand side है capital और creditors and side उसके कोई difference create नहीं हुआ तो अब हम इसे balance करेंगे नीचे लिए entry के अंदर 2 lakh में से 10,000 less कर देंगे 1,90,000 और यहां पर furniture के ऊपर और कोई amount नहीं है तो as it is 10,000 नीचे ब्राड़न हो देगा आपके लिए right hand side है उस पर वैसे तो कोई amount पर नहीं पाला लेकिन आपने balances को ब्राड़न करना है हम क्या करेंगे as it is जो capital है 2 lakh rupees नीचे ब्राड़न देगा इसके बाद transaction number जो C है वो पहले दो questions से थोज़सी मुद्धी transaction है इसमें वो goods purchase कर रहा है goods to purchase करने की हापता कर रहोती तो simple activity लेकिन इस transaction में वो cash भी purchase कर रहा है और credit भी purchase कर रहा है तो he purchase goods worth rupees 50,000 for cash and the goods worth rupees 30,000 on credit 50,000 की चीज़े cash purchase की गही है तो 30,000 की जो goods है वो credit पर purchase की गही है which means that 80,000 goods का रवर में purchase की गही है अब इसके summary क्या है सबसे पहलतर जोबे गूर्स पर रचेस की गही है assets का रवर में आ रहा है तो आप assets का addition करेंगे at goods अब इसके नीचे access words यहां पर मोड लिखते हैं यह mistake होती है वह इसकी बारी जोगा वो यहां पर आ रही है he enter, entry number C तो goods के नीचे उसके head के नीचे उसके मोड लिखेंगे 50,000 की goods cash पर purchase की है 30,000 की goods उधार पर purchase की है credit पे cash में चीज़ें रही दिया है यह आपने उदार पर रही दिया है चीज़ें तो purchase की है आपने तो चितनी total purchasing आप की वह 50 plus 30 80,000 तो आप 80,000 इसकी amount के नीचे लिखेंगे 80,000 की purchase हो अब इस 50,000 की purchase हो और यह 30,000 है वह आपने credit purchasing की है चीज़ेंगे अपने payment नहीं की यह future आपने payment करेंगे अपने supplier को तो यह आपकी liability है और कल में दिसक्स किया था जो future payments होगी जो लैबल्टी होगी वो creditors के head के नीचे आजएगी तो 30,000 आप लिखतोगे creditors के साथ इस तरह source आप में अपनी century को equal करना है equation के अलता है अगर आप देखे mathematically तो left hand side पे 80,000 add हो रहा है 50,000 less हो रहा है तो यहाँ पे 30,000 ला जा जाता है वोगर यहाँ पे 30,000 है और equal की दूसी तरह पी 30,000 है को कामा साथ की अबारता आप equation equal चलोगी है अब इसको balance करेंगे once again 1,90,000 पे 50,000 less कार देंगे 1,40,000 10,000 पे निचर के अज़र ब्रादर हो जेगा और बूस के निचर जो 80,000 है वो भी as it is ब्रादर हो जेगा move to right hand side यहाँ पे 30,000 right hand side पे आप देखे तो creditors के मिचे 30,000 प्रादर हो जेगा और capital के साथ भी कोई amount मेंगे तो यह पी as it is निचरे 2,000 प्रादर ब्रादर हो जेगा इस तना से आप इस entry को equal करेंगे equation के अदर next entry है entry number D, 5.3 के अदर he sold goods to stream परसन नियमा आगे it's mean that कि यह entry credit पे है he sold goods to stream for is 2 lakh costing rupees 17,000 on credit basis same entry question number 1 में थी entry number 4 थी यह आपने चीज़े बेची है मैंने concept दिया था आपको sales price और cost price का लेकिन थोबासा difference ही है कि question number 1 हम ने किया था entry cash basis पे थी अब जो आप question का रहे हैं entry credit purchase credit basis के उपर है यह sale ही लेकिन उधार पे बेची ही अगर आप बुच्छ पे देखें अपने transaction को तो 20,000 की sale की है Mr. Slim को आपने और 17,000 की असल अमाउंट थी अब इसके effect को कैसे रेलोट करेंगे अगर आपने चीज़ें उधार पे बेची हैं बेच्छ आपने cash ने दिया स्नीम से लेकिन आपके कारुबार से गुर्स चलिए वो जो गुर्स जाए कारुबार से गुर्स ने जो कभी आ लिया अप पहरे तो आप वो रिकार्ट करेंगे 17,000 की आप reduction करेंगे अपने गुर्स की फोट में से अच्छा 20,000 की बेची है 17,000 की डेची है एक अच्छा आपको दिया था कि हमेशा आपने गुर्स के हैड़ में से cost price को less करना तो हम क्या करेंगे सबसे पहले हमारे reduction होगी 17,000 की कि इतने गुर्स आपने Mr. Slim को बेच दिया है अच्छा आपने गुर्स बेची है आपने less कर दिया लेकिन आपने चुके उद्धार की चीज़े बेची है तो cash आपके पास नहीं आया तो फिर क्या हुआ यह future payments है दो आपने receive करनी है future receives है आप कारवा की तो जिन लोगों से आपने पैसे लेने हैं future उन्हें हम debtors कहते हैं debtors आपके assets है इसे पर भी मिस्टर्स का चुकी है तो एक नया head open हो देगा debtors के नाप से आप यह दिन ओपन करेंगे debtors और इसके नीचे आप उसका addition कर देगे debtors का कितने की चीज़ें आपने बेची है 20,000 की इसका मतलब कि Mr. Snee जो कि आपका debtor है उससे आपने 20,000 वसूल करना है तो आप वह amount 20,000 की debtors के debtors के नीचे add कर देगे अगर आप mathematics की देखें तो आपकी equation इसकाद equal नहीं है कि यहां के 20,000 add हो रहा है 17,000 less हो रहा है तो इस side पे आपका 3,000 हो आ रहा है जबकि आपके right hand side पे कुछ पिमोण में यह वह क्यों नहीं आ रहा क्योंकि आपको उसकाद पसल जाया था पहला lecture था हमारा जब हमने sale को discuss किया था कि जब costing और sale price तो अलग-लग आपको प्रप्रइट कर दे तो इंद लोग डिफिरेंस होता है और भी सुरीव आपका profit है विजस का profit कैसे है कि कारवर के और में 17,000 की चीज़े 20,000 की करके बेची है यह 3,000 है वो कारवर का क्या है profit और वो profit किस कह लिए capital यहनके मालक का यह 3,000 आप add कर दोगे capital के लिए अब अगर आप देखो तो mathematically आपके equations यह equal चाल रही है 20,000 add होगा 17,000 less होगा तो इस side पर रहागा 3,000 प्य और उस side पर भी 3,000 net किया तो both sides are equal balance करेंगे सुनेट साम इसका once again 140,000 as it is नीचे broaden होजएगा 10,000 कोई change नहीं वीचे broaden होजएगा अब यह जो 80,000 की goods है इसमें से 17,000 की goods चरहेंगे तो वाक्य आपके पास जो balance रहेगा वो 63,000 और 20,000 भी as it is नीचे broaden होजएगा similarly आप right hand side को equal करेंगे कैसे करेंगे हम equal कि जो 3,000 की creditors है उसमें कोई change नहीं उसको as it is नीचे broaden करेंगे और 2 lakh capital tax का 3,000 add हुआ तो यह बन गया 2 lakh 3,000 2 lakh 3,000 capital मिला के लिए करने हम मालक के सर्माइब तो 3,000 की उसमें cash withdraw कि है और और से cash जा रहे तो आप क्या करेंगे जी cash category open है इसमें से आप 3,000 less कर देंगे और चुंके expense है capital समया का तो 3,000 आप less कर देंगे capital में से 2 lakh rupees और यह जो आपकी left hand side है इसमें से सिरफ cash का जो head है वो change हो रहे और बाकिसर इमांट्स नहीं होगेंगी 40,000 is a 3,000 less कर दे तो 1 lakh 30 7,000 और बाकि amounts as it is broaden देगी इस तहां से आप अपनी transaction को equal करेंगे इसके बाद जो next transaction है वह paid rent of building यह हम अरड़ी कट चुके हैं तीसरी दफा करने लगे अगर expense होता है तो cash में से कमी हो जाएगी 2000 की और expense के तोब पे capital में से less होते है once again हम इस entry को कटते हैं 2000 का rent पे किया गया है आप rent में कमी cash में कमी का देंगे हो चुके तुमाम expenses मैंने already discuss की है business के capital में से less होते है जो 2000 आप इसको capital में से भी less कर देंगे question 3 के अंदर first entry business को start करने की furniture को purchase करने की और expense करने की entries हम आप जो आचुके थे different entries थी एक तो यह थी कि आपने purchasing की है एक ही entry में cash और credit बोत पे total purchase आपने 80,000 के लिए यतनी cash पे की cash कम कर दिया यतनी उदार की वो उदार 30,000 आपने creditors में show कर दिया इसके लाबा आपने sale की है लेकिन credit पे की है तो हमने show कर दिया कि जब sale होती है तो goods काम होती है 70,000 goods less कर दी और जितनी के आपने बीची है और आपके debtors है आप इन future उसी पैसे शूर करने है तो debtors का है नोपन हो जएगा assets की अंदर creditors में आगया और जो दोनों का difference होता है profit है positive difference जो positive difference होता है profit है तो profit जाके ओना की capital में add हो गया इसीज़ा उसके लाबा हमने 3000 का discuss किया है withdraw की है cash withdraw किया personal use के लिए to as expense which is withdraw किया पहले वो कम की withdraw मतलब कालवा से चीज़को निकानना तो जब 3000 withdraw किया निकालदा थो वो हमें less कर दिया और चुके expense and capture में से भी जाकि वो less हो गया इस वीडियो को मैं तरी wind up का हूँ इसके बाद भी मेरा अगल एक्ट्रों को question about 4 के उपर होगा वो next video बनाऊंगा ताहके MBs जो ना कम भी consume हो आपको easy o download कर दे